भाइयों नमस्कार। भाइयों आजकल यही चर्चा है कि अड़तीस में रोग आ गया है और उसके खेत में भी रोग आ गया है, उसके खेत में भी रोग आ गया है और सभी कुछ ना कुछ ये प्रयास कर रहे हैं कि इस रोग की रोकथाम कैसे की जाए। और कुछ किसान भाइयों को वैसे तो ज़्यादातर को पता है, लेकिन कुछ किसान भाइयों को यही नहीं पता कि दवाई किस चीज़ की लाएँ, पोका बोइंग की लाएँ या रेड रोड की लाएँ या top borer की लाएँ, क्योंकि रोग की पहचान नहीं है कुछ किसान भाइयों को। और अगर पहचान भी है तो ये नहीं पता कि दवाई कौन सी लाएँ। इसलिए भाइयों वीडियो देखते रहें और उससे पता चलता रहेगा कि कौन सी दवाई किस रोग में काम करती है। और रोग की पहचान के लिए भी वीडियो मैंने डाल रखी है, पिछली वीडियो वीडियो काफ़ी डाली हैं इसी बारे में। भाइयों ऐसा है, इसमें अड़तीस बीज में रोग एक तो आते ही ज़्यादा हैं, अब दो साल से कुछ ज़्यादा ही आ रहे हैं, लेकिन टेम्परेचर जब हाई हो जाता है तो इसमें एक ये है कि ये जैसे कि ये है ऊपर से, ये ऊपर से पत्ती मुड़ सी जाती है, लाल सी हो जाती है। ये अप, इसका मई जून में ये स्वतः ही इसका एक इसे दोष मान लो या कुछ भी मान लो इसे, ये अपने आप ही ठीक हो जाता है जब बारिश होती है, तो इसे कोई रोग ना समझें। और अगर आपके खेत में पोका बोइंग, क्योंकि रेड रोड और पोका बोइंग का समय अब चल रहा है, और दूसरी बात जैसे कि कुछ किसान भाइयों के खेत में ज़्यादातर के ही में top borer आ गया है, उसकी वीडियो मैंने पिछली बनाई है कई सारी, तो उसके निदान ज़रूर करें, क्योंकि पोका बोइंग की दवा भी ज़रूरी है top borer के साथ। इसलिए top borer और पोका बोइंग की दोनों की दवाई देनी ज़रूरी है, क्योंकि अगर top borer आ गया तो भी फसल का नुकसान है गन्ने की, और पोका बोइंग आ गया तो भी फसल का नुकसान है, क्योंकि top borer में तो फसल ऊपर को बढ़ती ही नहीं। जोन सी गोब में top borer लग गया हो वो पौधा होने का ही नहीं, नीचे से कल्ले निकल कर आएंगे। और पोका बोइंग में भी सेम यही सिस्टम है, लेकिन पोका बोइंग में ये है कि पत्ती थोड़ा सा पौधा कमज़ोर होकर और जो रोग रुक गया तो ऊपर को चल देता है, लेकिन top borer में नहीं चलता। इसलिए भाइयों अगर स्प्रे आप नहीं कर पाते तो खाद में मिलाकर फंगिसाइड कोई सी भी आप ले सकते हैं। ऐसा है भाइयों, अगर आप खाद में मिला रहे हैं तो उसके लिए आपको स्प्रे, जैसे स्प्रे में 500 ग्राम मात्रा लेनी है आपको, तो खाद में दूनी मात्रा लेनी पड़ती है। फिर खाद में एक किलोग्राम दवाई लेनी पड़ेगी। इसलिए भाइयों, स्प्रे नहीं कर पा रहे हैं तो खाद में मिलाकर आप डालें, लेकिन इस, इन रोगों का निदान ज़रूर करें और सिंचाई अवश्य करते रहें, क्योंकि ये ज़्यादातर किसान भाइयों के खेत में दोनों रोग आ चुके हैं और top borer तो सभी के खेत में आ चुका है, क्योंकि किसान भाई बाहर से ही देखते हैं, अंदर से नहीं देखते। बाहर से फसल ठीक लगती है और अंदर से उसमें रोग है, इसलिए अंदर बढ़कर भी किसान भाई अपनी फसल को देखें, तभी रोगों का पता चलता है कि फसल कैसी हो रही है। तो भाइयों, अगर आप urea मिलाकर गेरना चाहते हैं तो उसमें आप, मैंने पहले वीडियो बनाई थी, उसमें दूसरी दवा बताई थी, अगर आप उसे नहीं गेरना चाह रहे तो आप सीओसी का, सीओसी एक किलोग्राम लें, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड किसी भी कंपनी का, और उसे urea में मिलाकर पाँच किलो बीघे का urea लें और urea मिलाकर एक एकड़ में उसका छिड़काव कर दें, बखेर दें और तुरंत पानी दें। अगर पानी आप नहीं दे दोगे और नमी आपके खेत से चली गई तो आप के खेत में वो दवाई अच्छे से काम नहीं करेगी। अगर आप top borer की भी दवाई इसमें गेरना चाह रहे हैं, इंसेक्टिसाइड top borer भी है आपके खेत में, तो आप इसमें 500 ग्राम थायो थायोमेथाक्जाम और 500 ग्राम फिप्रोनिल मिला लें, इसी में मिक्सचर करके इसके, और सारे खेत में आप उस खाद को, दवाई को छिड़काव कर दें और पानी लगातार देते रहें हर पाँच छः दिन में। आपको भाइयों बहुत अच्छे और शानदार रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि किसान भाइयों की ये दिक्कत है कि स्प्रे नहीं कर सकते, इसलिए आप खाद में मिलाकर ये दवाइयाँ दें, इससे आपके पोका बोइंग और top borer दोनों का खात्मा हो जाएगा और फसल बहुत ही शानदार और अच्छी चलेगी। भाइयों, मैं लगातार वीडियो डाल रहा हूँ और आगे भी डा, डालता ही रहूँगा। इसमें यह है कि आप ये वीडियो देखकर शेयर और लाइक ज़रूर करें। कुछ भाई सब्सक्राइब भी नहीं करते। भाइयों, आपसे रिक्वेस्ट है कि ये चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, इसमें कोई खर्चा नहीं होता, कुछ नहीं, बस आपको एक बटन दबाना है लाल वाला सब्सक्राइब का, और ये सब्सक्राइब हो जाता है, और ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको मेरी वीडियो का हर एक नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर भाइयों आपको वीडियो पसंद नहीं है, कोई कमी है, तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर कुछ चीज़ पूछनी है, कुछ भी किसी भी प्रकार की खेती संबंधित, तो आप कमेंट में ज़रूर पूछते रहें। ठीक है भाइयों, नमस्कार।